पुलिस ने लाश को पोस्ट माटम के लिए भेजा है मृतक की माता रीता देवी ने बताया कि शुकरवार शाम करीब चार बजी अपने पड़ोसी धनी राम के यहां लड़की की शादी थी जिसमें चावल रस्म कारिक्रम में सम्मेलित होने गई थी वापस आई तो देखा कि उनका पोत्र मृतक बड़े लाल और उधर प्रताप 28 वर्ष का छट की कुंटी में गमचा से फासी लगा लिया है मृतक की माता ने बताया कि बड़े लाल की शादी नहीं हुई थी वह किराय पर बैटरी रिक्षा लेकर चलाता था उसके दिमाग में पता नहीं क्या आया कि उसने फासी लगा कर जान दे दी तो हम लोग आए उदर जे अच्छा ये कौन सा गाम है ये जो घटना घटी है कल ये आपके कौन थे बतमा लड़का हुई अच्छा तो ये कैसे हुआ हम ना आई रहे हैं घरा चौपका बताई कोई हमेरे घर पर नाई रहे हैं कहां गये थे आप सब पत्वा लोग बाठे ह अच्छा जाने रहे हैं तो दो लेकर दो दो लेकर दो बुझर गये तो पहले एक ये तो बढ़े वाले उन से छोटी थे हां ये साजील है उनका क्या नम था शूपर साड और ये जो घुजरे हैं कल अधि तो आप घर पे नहीं थे ना आई रहें चाओ पर शरी चली गए ना किसके घर गए थे क्या नाम हमका नहीं राम तो देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर